हेलो दोस्तों, मैं रामव्यास यादव, आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज फिर आपके लिए MECHANICAL ट्रेड, Fitter Trade के जितने भी विद्यार्थी हैं, या आईटीआई के Fitter Trade हो या फिर डिप्लोमा के MECHANICAL स्टूडेंट हो, उनके लिए बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन सभी क्वेश्चन हैं। जो बच्चे एनसीवीटी के पढ़ाई कर रहे हैं, आईटीआई के पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए भी, और जो टेक्निकल का एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत वीवीआई क्वेश्चन आज मैं लेकर आया हूं। MCQ क्वेश्चन है, सब वीवीआई क्वेश्चन छाटा हुआ है। जितने भी मैकेनिक तैयारी करने वाला विद्यार्थी है वो आप मेरे साथ बने रहें और वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, आप कहीं जाएं नहीं। आपको अगर आंसर आता है तो आंसर आप फटाफट दीजिएगा। क्वेश्चन मैं बोलते जाऊंगा, ऑप्शन मैं बोलते जाऊंगा, आपको आंसर देना है, आंसर आप देते जाइए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सकें। अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे शेयर करें, जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो सके दोस्तों। इसलिए मैं जो आपके लिए इतना कर रहा हूँ तो आपको थोड़ी सी मेरे लिए भी बनता है, इसलिए। और वीडियो के अंत में आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर अच्छा लगेगा तो, नहीं अच्छा लगेगा कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन से हम लोग चलते हैं। ये हमारा ट्रेड थ्योरी का पेपर है। जितने भी ट्रेड थ्योरी का सभी क्वेश्चन मैं छाट छाट के लाया हूँ, जो कि सभी क्वेश्चन हमारे लिए लाभदायक होगा। तो आइए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करता हूँ। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, और एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि इस पे, इस चैनल पे मैं अभी तक तीन सब्जेक्ट का वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, इंजीनियरिंग ड्राइंग का, फिटर थ्योरी का, वर्कशॉप कैलकुलेशन का, जिसमें तीनों को ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव तीनों में क्लास लेता हूँ। आइए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोलता है, आज का पहला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। माइल्ड स्टील के पार्ट्स की सरफेस को घिसने से बचाने के लिए एक प्रकार की क्रिया की जाती है, उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन हमारा दिया हुआ है, tempering, case hardening, nitriding, normalising. आप आंसर दीजिए, आंसर क्या होगा? सभी विद्यार्थी फटाफट आंसर देंगे। क्या आंसर होगा इसका? आप ए बी सी डी में आंसर दे सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए, इसका आंसर होगा हमारा option number B, case hardening. क्या होगा? Option number B, case hardening answer हमारा करेक्ट आंसर, राइट आंसर होगा दोस्तों। जिनका जिनका बी ऑप्शन है वो सभी का राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोलता है, अगला क्वेश्चन हमारा है कि सरफेस, ये सॉरी, फर्नेंस के तापमान को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? फर्नेंस के तापमान को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन दिया हुआ हमारा पायरोमीटर, फॉरेनहाइट, कैल्विन, सेल्सियस। चलिए आप लोग फटाफट आंसर दीजिए। ए बी सी डी में जो भी आपको आंसर आता है वो आप आंसर दीजिए। इसका आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, पायरोमीटर। क्या है? Pyrometer. Option number A correct answer होगा पायरोमीटर। जिनका जिनका ऑप्शन ए दिए थे, टिक लगाए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। कमेंट जो किए हैं ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि कार्बन स्टील को हार्ड करने के लिए हार्डनिंग टेम्परेचर किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन दिया हुआ है लोहे का मात्रा, निकेल की मात्रा, कार्बन की मात्रा, कोई नहीं। चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है। चारों ऑप्शन में से जो आपका सही है वो आप कमेंट कीजिए फटाफट। क्या राइट आंसर होगा इसका? राइट आंसर हमारा होगा option number C, correct answer होगा कार्बन की मात्रा। Option number C correct answer है। जो विद्यार्थी सी ऑप्शन नंबर लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा दोस्तों। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाई स्पीड स्टील के टूल की हार्डनेस प्राय होती है कितना? ऑप्शन दिया हुआ है चालीस एच आर सी, साठ एच आर सी, अस्सी एच आर सी, सौ एच आर सी। क्या राइट आंसर होगा? आप लोग फटाफट कमेंट में आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, साठ एच आर सी। क्या होगा? साठ एच आर सी। जो जो विद्यार्थी साठ एच आर सी आंसर दिए हैं, ऑप्शन बी टिक लगाए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है किसी टूल स्टील के पार्ट्स की सरफेस को हार्ड करने के लिए कौन सी क्रिया करते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है tempering, induction hardening, nitriding, normalising. चार ऑप्शन में से एक आंसर करेक्ट आंसर आपको चुनना है। क्या राइट आंसर होगा बताइए। आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, कीजिए, जिससे कि आपका अंदाज़ा लगेगा कितना मेरा सही जा रहा है और कितना गलत जा रहा है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों option number B correct answer होगा इंडक्शन हार्डनिंग। क्या होगा? इंडक्शन हार्डनिंग। जिनका जिनका बी ऑप्शन है करेक्ट आंसर राइट आंसर है। इसी के साथ चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बोलता है अगला क्वेश्चन हमारा है कि जब किसी पार्ट्स को ऑक्सी एसिटिलीन टॉर्च के द्वारा लौ देकर गर्म किया जाता है और साथ साथ पानी की फुहारा देकर पार्ट्स को ठंडा करते रहते हैं तो इस प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? Flame hardening, induction hardening, nitriding, normalising. क्या राइट आंसर होगा बताइए। आप ऑप्शन पढ़िए, क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हमारा होगा option number A, flame hardening. क्या होगा? Option number A, flame hardening, correct answer, right answer. जो विद्यार्थी फ्लेम हार्डनिंग लगाए हैं, ऑप्शन नंबर ए लगाए हैं, उनका आंसर करेक्ट राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है? अगला क्वेश्चन है, किस माइक्रोमीटर का प्रयोग बाहरी मापों को मापने के लिए किया जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है, outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. चार ऑप्शन में से चूज करना है आपको, कौन सा आंसर होगा। क्वेश्चन को पढ़िए, ऑप्शन को पढ़िए ध्यान से और आंसर दीजिए फटाफट कमेंट बॉक्स में जितना जल्द हो सके। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A, outside micrometer. क्या होगा? आउटसाइड माइक्रोमीटर करेक्ट आंसर होगा। जो विद्यार्थी option number A correct answer लगाए हैं उनका राइट आंसर है। इसी के साथ चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। क्या बोलता है अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है कि मीट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर को रेंज होता है, मीट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर का रेंज होता है कितना? ऑप्शन दिया हुआ है बीस एम एम, पच्चीस एम एम, पंद्रह एम एम, तीस एम एम। क्या राइट आंसर होगा? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, पच्चीस एम एम। क्या होगा? पच्चीस M M, option number B correct answer, right answer होगा। जो विद्यार्थी बी ऑप्शन दिए हैं, लगाए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है? अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी माइक्रोमीटर के प्रारंभिक रीडिंग को कहते हैं क्या? किसी माइक्रोमीटर के प्रारंभिक रीडिंग को कहते हैं क्या? इकाई रीडिंग, प्राथमिक रीडिंग, जीरो रीडिंग, कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? आप फटाफट आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? क्वेश्चन को पढ़िए, ऑप्शन को पढ़िए ध्यान से, तभी आप आंसर दीजिएगा। फटाफट आंसर आना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या? Option number C correct answer होगा, जीरो रीडिंग। किसी माइक्रोमीटर के प्रारंभिक रीडिंग को कहते हैं जीरो रीडिंग। जिनका जिनका ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन है करेक्ट आंसर, राइट आंसर, नहीं तो सुधार लें, याद कर लें। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा है कि अंदरूनी मापों के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है?
ऑप्शन दिया हुआ है outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. दोस्तों मैं पूरी सावधानी बरती हूँ जिससे कि आप लोग को आंसर गलत आपके पास ना पहुँचे। हो सकता है कहीं मिसप्रिंटिंग टाइपिंग करने में हो सकता है, इतना मैं कह सकता हूँ, लेकिन मैं पूरी से पूरी कोशिश किया हूँ कि कहीं आपको गलत आंसर ना मिले, कहीं गलत क्वेश्चन ना मिले आपको। इसलिए अगर कहीं होगा भी तो क्षमा कीजिएगा, मिस प्रिंटिंग हो सकता है, मैं अपने तरफ से गलत करने का कोशिश आपके साथ कभी नहीं करूंगा। क्वेश्चन है कि अंदरूनी मापों के लिए किस माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन दिया हुआ है outside micrometer, inside micrometer, depth micrometer, screw thread micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा option number B, induct inside micrometer. Option number B. जो जो विद्यार्थी ऑप्शन दिए हैं, टिक लगाए हैं, आंसर दिए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा inside micrometer, option number B correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। क्या बोलता है अगला क्वेश्चन हमारा? <clears throat> अगला क्वेश्चन हमारा है कि मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट होता है कितना? ऑप्शन दिया हुआ है zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero zero one M M, zero point zero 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 one M M. आप फटाफट आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, क्या राइट आंसर होगा, जिससे कि आपका अंदाजा भी लगेगा कितना मेरा सही हो रहा है, कितना गलत हो रहा है, पता लगाइए क्या राइट आंसर होगा। चलिए राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C right answer and correct answer होगा। 0.001 mm होता है मीट्रिक बर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट जो होता है 0.001 mm होता है। जिनका जिनका सी ऑप्शन है करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है। इसी के साथ चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। क्या बोलता है दोस्तों, वीडियो देखने के बाद जरूर लाइक कीजिएगा, अगर बढ़िया लगेगा तो, नहीं बढ़िया लगेगा डिसलाइक करके जाइएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उसका लाभ ले सकें। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है कि metric vernier height gauge, vernier depth gauge का लिस्ट काउंट कितना एम एम होता है। ऑप्शन हमारा दिया हुआ है zero point zero one M M, zero point zero two five M M, zero point zero two M M, zero point zero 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 one M M. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर दोस्तों होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, जिनका जिनका है करेक्ट आंसर राइट आंसर है zero point zero two M M. चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि बर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर का लिस्ट काउंट होता है। बर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर का लिस्ट काउंट होता है। ऑप्शन दिया हुआ है ten degree, five degree, fifteen degree, one degree. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा।
राइट आंसर हमारा होगा option number B, five degree. क्या होगा? Option number B correct answer right answer है। जो जो विद्यार्थी बी ऑप्शन टिक लगाए हैं, ऑप्शन दिए हैं, उनका करेक्ट आंसर होगा five degree. Vernier bevel protractor का लीस्ट काउंट होता है पाँच डिग्री, फाइव डिग्री। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि वर्नियर हाइट गेज के कौन-कौन से प्रकार है। ऑप्शन दिया हुआ है fixed vernier height gauge, adjustable vernier height gauge, उपयुक्त दोनों, कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर आप देखिए इसमें से कौन होगा। और क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से समझिए, ऑप्शन को बढ़िया तरीके से समझिए, तभी आप आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों। यानी कहने का मतलब है कि fixed vernier height gauge, adjustable vernier height gauge, दोनों आंसर होगा इसमें से, करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि गहराई के मापों को सूक्ष्मता में मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन दिया हुआ है outside micrometer, inside micrometer, vernier depth gauge, screw thread micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर आप बताइए, आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए फटाफट। जिनको आता है उससे आपका क्लियर पता लगेगा कि कितना मेरा सही हो रहा है और कितना मेरा गलत हो रहा है। बाकी तो मैं आंसर बताएगा, बताऊंगा ही। चलिए करेक्ट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C, depth vernier gauge होगा। जिनका जिनका ऑप्शन नंबर सी लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कितना हमारा क्या है बोल रहा है देखिए। अगला क्वेश्चन हमारा है चीजल के कटिंग एज की हार्डनेस कितनी होनी चाहिए। चीजल जिससे हम लोग कटिंग करते हैं उसका एज की हार्डनेस कितनी होनी चाहिए। ऑप्शन दिया हुआ है 43 से 50 एच आर सी, 55 से 65 एच आर सी, 53 से 59 एच आर सी, 60 से 70 एच आर सी। ऑप्शन आप फटाफट पढ़िए, क्वेश्चन को पढ़िए और समझिए और आंसर दीजिए। क्या राइट आंसर हमारा होगा? राइट आंसर होगा हमारा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। क्या है? Option number C correct answer right answer होगा दोस्तों। 53 से 59 एच आर सी होता है। जिनका जिनका सी ऑप्शन है करेक्ट आंसर राइट आंसर है। इसी के साथ चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चीजल बनाई जाती है लो कार्बन स्टील से, हाई कार्बन स्टील से, मध्यम कार्बन स्टील से, सभी से। आप फटाफट आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, समझने की जरूरी है, रट्टा मारने की जरूरी नहीं है। आराम से पढ़िए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा।
चलिए फटाफट आंसर आना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, चीजल जो हमारा बनाया जाता है हाई कार्बन स्टील से बनाया जाता है। जिनका जिनका बी ऑप्शन टिक लगाए हैं, मारे हैं, लगाए हैं, ऑप्शन दिए हैं, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हैमर का भार चीजल की अपेक्षा कितना होना चाहिए? हैमर का भार चीजल की अपेक्षा कितना होना चाहिए? ऑप्शन दिया हुआ है दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना। क्या राइट आंसर हो दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन आप पहले फटाफट कमेंट बॉक्स में दीजिए क्या राइट आंसर होगा, तब मैं तो आंसर बताऊंगा ही। इससे आपको पता लगेगा कितना मेरा सही और कितना मेरा गलत हो रहा है। चलिए फटाफट दीजिए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A correct answer right answer होगा दोस्तों। हैमर का भार चीजल की अपेक्षा होना चाहिए कितना? दो गुना होना चाहिए। जो जो स्टूडेंट ऑप्शन नंबर ए टिक लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हेक्सा ब्लेड प्रायः किसके बनाए जाते हैं? हेक्सा ब्लेड प्रायः किसके बनाए जाते हैं? लो कार्बन स्टील का, हाई कार्बन स्टील का, हाई स्पीड स्टील का। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। ये सारे क्वेश्चन जो हैं बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। आईटीआई के एग्जाम से लेकर के जितने भी विद्यार्थी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का, सेल का, भेल का, जितने भी टेक्निकल एग्जाम देते हैं वो सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये सब सारे क्वेश्चन है जो कि आपके लिए मैं प्रस्तुत आज कर रहा हूँ और आप देख रहे हैं। चलिए करेक्ट आंसर होगा, राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सभी। क्या होगा? Option number D correct answer. जो जो और डी लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर होगा। लो कार्बन स्टील का भी बनता है ब्लेड, हाई कार्बन स्टील का भी ब्लेड बनता है और हाई स्पीड स्टील का भी ब्लेड बनता है, इसलिए तीनों करेक्ट आंसर होगा, राइट आंसर होगा। जो जो ऑप्शन नंबर डी दिए हैं उनका राइट आंसर करेक्ट आंसर है दोस्तों। इसी के साथ चलते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है? अगला क्वेश्चन है कि हेक्सा ब्लेड हार्डनेस कितनी होनी चाहिए? हेक्सा ब्लेड की हार्डनेस कितनी होनी चाहिए? 59 से 62 एच आर सी, 62 से 65 एच आर सी, 65, 61 से 65 एच आर सी, सभी। क्या राइट आंसर होगा? चलिए आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर होगा।
राइट आंसर हमारा होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी जो लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। हेक्सा ब्लेड की हार्डनेस तीनों होता है 59 से फिर 62, 62 से 65 और 65, 61 से 65, ये तीनों हमारा हार्डनेस होता है ब्लेड का। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में नॉन फेरस मेटल कौन है? नॉन फेरस मेटल पूछ रहा है। ऑप्शन दिया हुआ है तांबा, टीन, एल्युमिनियम, सभी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर होगा। जिनका अच्छी तरीके से पढ़े होंगे वो आंसर ये सब दे देंगे फटाफट, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा उनके लिए। लास्ट में मैं तो बताऊंगा ही। चलिए राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? Option number D correct answer होगा। नॉन फेरस मेटल तांबा भी है, टीन भी है, एल्युमिनियम भी है, तीनों हमारा है। इसलिए जे जो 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 विद्यार्थी ऑप्शन नंबर डी टिक लगाए हैं डी, उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में कौन लोहा का अयस्क है? ऑप्शन दिया हुआ है, लोहा का अयस्क पूछ रहा है। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन के ऊपर, कंफ्यूज मत कीजिएगा इस क्वेश्चन में, कहे कि इसको ये क्वेश्चन जो है बहुत ही कंफ्यूज करता है जब आप आंसर इसका पढ़िएगा तो। लेकिन करेक्ट आंसर राइट आंसर इसका है हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट सभी। निम्नलिखित में कौन लोहा का अयस्क है? चलिए फटाफट आंसर दीजिए। राइट आंसर करेक्ट इसका क्या होगा? Option number D, hematite, magnetite, limonite. Option number D लोहा का अयस्क है, हेमेटाइट भी है, मैग्नेटाइट भी है और लिमोनाइट भी है। Option number D correct answer right answer है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि धातु का वह गुण जिसमें धातु को खींचने पर उसके तार बनाए जा सकते हैं और वह टूटने नहीं पाती है, क्या कहलाता है? ऑप्शन दिया हुआ है इलास्टिसिटी, टफनेस, डक्टिलिटी, टेनासिटी। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में जाकर के, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से समझिएगा, ऑप्शन को बढ़िया तरीके से समझिएगा, तभी आप आंसर दीजिएगा। चलिए राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी, डक्टिलिटी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। जो जो विद्यार्थी ऑप्शन नंबर सी टिक लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं इसी के साथ। अगला क्वेश्चन हमारा है कि धातु का वह गुण जिसमें धातु को यदि बार बार मोड़ा जाए या ट्विस्ट किया जाए तो वह उसे सहन कर लेती है और टूटने नहीं पाती है, उसे क्या कहते हैं? इलास्टिसिटी, टफनेस, डक्टिलिटी, टेनासिटी। क्या राइट आंसर होगा? आप फटाफट आंसर दीजिए इसका। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? अगर आपको याद है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट लिखिए कि कौन सा आंसर होगा। चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? टफनेस। ऑप्शन नंबर बी जो जो विद्यार्थी दिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है इसी के साथ? अगला क्वेश्चन हमारा है कि मेलेबिलिटी का सबसे अधिक गुण किस धातु में होता है? मेलेबिलिटी का सबसे अधिक गुण किस धातु में होता है? चांदी में, सोना में, तांबा में, लोहा में। किसमें होगा? चलिए फटाफट कमेंट कीजिए आप लोग। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। जो जो विद्यार्थी दिए हैं उनका answer correct answer right answer है सोना। मेलेबिलिटी का सबसे अधिक गुण किस धातु में होता है? तो सोना में होता है। चलिए इसी को साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलते हैं हमारा, देखिए अगला क्वेश्चन है कि सॉफ्ट बेसिस सिस्टम में क्या स्थिर रहता है? सॉफ्ट बेसिस सिस्टम में क्या स्थिर रहता है? ऑप्शन दिया हुआ है सॉफ्ट का साइज, हॉल का साइज, उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए जिनको विद्यार्थी को याद है, इसलिए कि सारा क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, आपको बहुत ही लाभ मिलने वाला है सारे क्वेश्चन से। इसी तरह मैं पर डे वीडियो लाते रहूँगा आपके लिए, जो कि आप अपने मुकाम तक पहुँचें, आप अपने हासिल मुकाम को करें। चलिए ऑप्शन नंबर ए सॉफ्ट का साइज क्या होता है? सॉफ्ट का साइज ऑप्शन नंबर ए, जो जो विद्यार्थी आंसर दिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि जो साइज पार्ट को माप कर लिया जाता है वह क्या कहलाता है? काल्पनिक साइज, लिमिट साइज, वास्तविक साइज, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? बताइए, आप फटाफट आंसर बताइए क्या राइट आंसर इसका होगा।
राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C correct answer right answer होगा वास्तविक साइज। जो साइज पार्ट को माप कर लिया जाता है वह क्या कहलाता है? वास्तविक साइज। जो जो विद्यार्थी सी ऑप्शन नंबर दिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसमें होल की अपेक्षा सॉफ्ट बड़ी होती है? किसमें हॉल की अपेक्षा सॉफ्ट बड़ी होती है? ऑप्शन हमारा दिया हुआ है, देखिए positive allowance, negative allowance, zero allowance, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों बताइए फटाफट कमेंट बॉक्स में आप जाके कमेंट कीजिए। जो आंसर है क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, ऑप्शन को ध्यान से सुनिएगा और फटाफट आंसर दीजिएगा। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हमारा होगा option number B negative allowance. जो जो विद्यार्थी ऑप्शन नंबर बी दिए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसमें हॉल की अपेक्षा सॉफ्ट छोटी होती है? ऑप्शन दिया हुआ है positive allowance, negative allowance, zero allowance, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? चलिए फटाफट आंसर दीजिए आप लोग। राइट आंसर हमारा होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A correct answer right answer है। जो जो विद्यार्थी ए ऑप्शन लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर है पॉजिटिव अलाउंस। क्या होगा? Positive allowance correct answer right answer है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि दो विचलनों में से जिस एक की जीरो लाइन में संबंधित टॉलरेंस को जोन की स्थिति जानने के लिए परंपरागत चुना जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन हमारा दिया हुआ है बेसिक साइज, अधिकतम विचलन, न्यूनतम विचलन, मूलभूत विचलन। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों बताइए, अगर आपको याद है तो कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर होगा। चलिए राइट आंसर होगा हमारा option number D correct answer right answer होगा। जो जो विद्यार्थी ऑप्शन नंबर डी टिक लगाए हैं उनका राइट आंसर करेक्ट आंसर होगा मूलभूत विचलन। क्या होगा? मूलभूत विचलन करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी हॉल के अधिकतम साइज और सॉफ्ट के न्यूनतम साइज के अंतर को क्या कहते हैं? क्वेश्चन है किसी हॉल के अधिकतम साइज और सॉफ्ट के न्यूनतम साइज के अंतर को क्या कहते हैं? ऑप्शन हमारा दिया हुआ है न्यूनतम क्लियरेंस, अधिकतम clearance, tolerance zone, zero line. क्या राइट आंसर होगा? आप फटाफट आंसर दीजिए।
राइट आंसर होगा हमारा option number B, correct answer होगा अधिकतम क्लियरेंस। जिनका जिनका बी टिक लगाए हैं, लिखे हैं कमेंट बॉक्स में, उनका करेक्ट आंसर होगा अधिकतम क्लियरेंस। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, हैमर का भार चीजल की अपेक्षा कितना होना चाहिए? बताइए, हैमर का भार चीजल की अपेक्षा कितना होना चाहिए? दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number A, correct answer right answer होगा हैमर के भार के चीजल की अपेक्षा दोगुना होना चाहिए। Option number A correct answer right answer है दोस्तों। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑप्शन दिया हुआ है low carbon steel, high carbon steel, high speed steel, सभी। दो तीन क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, आपका रिवीजन हो जाएगा। क्या राइट आंसर होगा आप लोग फटाफट आंसर दीजिए। राइट आंसर हमारा होगा ये कि इसलिए कि क्वेश्चन जाना हुआ है, option number D correct answer right answer होगा दोस्तों। जो जो विद्यार्थी डी ऑप्शन दिए हैं उनका राइट आंसर करेक्ट आंसर है। Low carbon steel, high carbon steel और हाई स्पीड स्टील तीनों सही होगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हेक्सा ब्लेड हार्डनेस कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन दिया हुआ है 59 से 62 H R C, 62 से 65 एच आर सी, 61 से 65 एच आर सी, सभी। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन दोबारा हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, उसे आपका रिवीजन हो जाएगा। चलिए करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, सभी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, 59 से 62 एच आर सी, 62 से 65 एच आर सी, 61 से 65 H R C, correct answer right answer होगा दोस्तों, जो जो डी, डी ऑप्शन लगाए हैं, टिक लगाए हैं उनके। चलिए अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं इसी के साथ। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हेक्सा ब्लेड के दांतों पर कौन-कौन रेक दिए जाते हैं? हेक्सा ब्लेड के दांतों पर कौन-कौन रेक दिए जाते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है zero rake, positive rake, negative rake, सभी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट कीजिए, क्या राइट आंसर होगा?
हेक्सा ब्लेड के दांतों पर कौन कौन से रेक दिए जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर डी सभी दिए जाते हैं। जो जो विद्यार्थी ऑप्शन नंबर डी टिक लगाए हैं उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। Zero rake, positive rake, negative rake सभी तीनों होते हैं, रेक दिए जाते हैं। Option number D correct answer right answer होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं इसी के साथ। अगला क्वेश्चन है कि हेक्सोइंग करते समय हेक्सा की औसतन चाल कितनी होनी चाहिए? हेक्सोइंग करते समय हेक्सा की औसतन चाल कितनी होनी चाहिए? 30 से 40 स्ट्रोक प्रति मिनट, 40 से 50 स्ट्रोक प्रति मिनट, 50 से 60 स्ट्रोक प्रति मिनट, 30 से 35 स्ट्रोक प्रति मिनट। चलिए फटाफट आंसर दीजिए आप कमेंट बॉक्स में, क्या राइट आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपका सही हुआ या गलत हुआ या फिर कौन आंसर होगा सही। वीडियो देखने के बाद एक लाइक जरूर बनता है दोस्तों, लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर होगा, राइट आंसर होगा। जो जिन विद्यार्थियों ने सी ऑप्शन लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है 50 से 60 स्ट्रोक प्रति minute, correct answer right answer होगा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि फाइल की हार्डनेस प्रायः कितनी होती है? 43 से 50 एच आर सी, 55 से 65 एच आर सी, 60 से 64 एच आर सी, 60 से 70 एच आर सी। क्या राइट आंसर होगा? आप लोग आंसर दीजिए फटाफट कमेंट बॉक्स में। राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C correct answer right answer होगा 60 से 64 एच आर सी। जो जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी टिक लगाए हैं उनका सही आंसर है, करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि फाइल के ओवरकट दांते कितने डिग्री के कोण में बने होते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है 60 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री, 70 डिग्री। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर आप बताइए। क्वेश्चन है फाइल के ओवरकट दांते कितने डिग्री के कोण में हो, बने होते हैं? आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। राइट आंसर होगा ए। क्या होगा? राइट आंसर होगा 60 degree, option number A. File के ओवरकट दांते कितने डिग्री कोण में बने होते हैं? तो 60 डिग्री में बने होते हैं। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए टिक लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि फ़ाइल के अप कट दांते कितनी डिग्री के कोण में बने होते हैं? साठ से नब्बे डिग्री, पचहत्तर से अस्सी डिग्री, पचास से साठ डिग्री, सत्तर से पचहत्तर डिग्री। क्या राइट आंसर होगा? आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी, पचहत्तर से अस्सी डिग्री। चलिए option number B correct answer, right answer होगा पचहत्तर से अस्सी degree. Right answer correct answer है। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि फाइल का स्ट्रोकों के प्रति मिनट संख्या औसतन कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन दिया हुआ है 43 से 50, 55 से 65, 40 से 60, 60 से 70 प्रति मिनट। आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C correct answer right answer होगा 40 से 60 प्रति मिनट होता है। स्ट्रोकों के प्रति मिनट संख्या औसतन कितनी होनी चाहिए? 40 से 60। ऑप्शन नंबर सी। जिन जिन विद्यार्थियों ने सी ऑप्शन लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि ड्रिल ग्राइंडिंग गेज का कोण होता है कितना डिग्री? ड्रिल ग्राइंडिंग गेज का कोण कितना होता है? 100 डिग्री, 110 डिग्री, 50 डिग्री, 121 डिग्री। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? Option number D correct answer होगा, राइट आंसर होगा। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर टी टिक लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है 121 डिग्री होता है। ड्रिल ग्राइंडिंग गेज का कोण हो जो होता है 121 डिग्री का होता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि साधारण कार्यों के लिए लिप क्लियरेंस एंगल कितना रखा जाता है? साधारण कार्यों के लिए लिप क्लियरेंस एंगल कितना रखा जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है 60 से 90 डिग्री, 12 से 15 डिग्री, 50 से 60 डिग्री, 70 से 75 डिग्री। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? बताइए फटाफट, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर इसका होगा। उसके बाद मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि इसका आंसर क्या होगा। वीडियो देखने के बाद एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। अगर चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उसका लाभ ले सकें।
चलिए option number B correct answer होगा। क्या होगा? Option number B correct answer right answer होगा। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी टिक लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है 12 से 15 डिग्री, 12 से 15 डिग्री। चलिए अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं इसी के साथ। अगला क्वेश्चन हमारा है कि डबल फ्लूटिक ड्रिल के कटिंग एज होते हैं कितने? दो, तीन, चार, पाँच। डबल फ्लूटिंग ड्रिल के कटिंग एज होते हैं दो, तीन, चार, पाँच। क्या राइट आंसर होगा? आप आंसर दीजिए फटाफट कमेंट बॉक्स में, क्या राइट आंसर होगा? चलिए राइट आंसर होगा हमारा option number A, double fluting drill के कटिंग एज होते हैं दो, ऑप्शन नंबर ए। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर ए टिक लगाया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि यदि ड्रिल की स्पीड पता हो तो ड्रिल का व्यास बढ़ाने से कटिंग स्पीड पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन दिया हुआ है, घटती है, समान रहती है, बढ़ती है, कोई नहीं। आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्या राइट आंसर होगा, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या होता है? बढ़ती है। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी टिक लगाया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों, बढ़ती है। यदि ड्रिल की स्पीड पता हो तो ड्रिल का व्यास बढ़ाने से कटिंग स्पीड पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो कटिंग पर प्रभाव पड़ता है कि बढ़ता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि टेम्पलेट का मुख्य प्रयोग होता है कार्य को परिशुद्धता में चेक करने के लिए, कार्य के आकृति के अनुसार मार्किंग व चेकिंग के लिए, कार्य के रीडिंग के लिए, कार्य के टेम्परिंग चेक करने के लिए। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्या राइट आंसर इसका होगा। क्वेश्चन है टेम्पलेट का मुख्य प्रयोग होता है, ऑप्शन दिया हुआ है कार्य को परिशुद्धता में चेक करने के लिए, कार्य के आकृति के अनुसार मार्किंग व चेकिंग के लिए, कार्य के रीडिंग के लिए, कार्य के टेम्परिंग चेक करने के लिए। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा option number B correct answer होगा। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी टिक लगाया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है। कार्य की आकृति के अनुसार मार्किंग व चेकिंग के लिए टेम्पलेट का मुख्य प्रयोग यही होता है। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बाहरी चूड़ियों का पिच डायमीटर चेक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। ऑप्शन दिया हुआ है nut, thread ring gauge, screw pitch gauge, screw thread micrometer. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए जिनको याद है। क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से पढ़िएगा, ऑप्शन को बढ़िया तरीके से समझिएगा, तभी आप आंसर दीजिएगा।
आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर डी टिक लगाया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर। क्या होगा? Screw thread micrometer. Correct answer right answer है। चलिए इसके साथ अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि मैग्नीफाइंग ग्लास का प्रयोग तब किया जाता है जब, ऑप्शन दिया हुआ है, फाइलिंग करनी होती है, हिक्सोइंग करनी होती है, चिपिंग करनी होती है, परिशुद्धता में माप रीडिंग लेनी होती है। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? मैग्नीफाइंग ग्लास का प्रयोग तब किया जाता है जब फाइलिंग करनी होती है, हिक्सोइंग करनी होती है, चिपिंग करनी होती है, परिशुद्धता में माप की रीडिंग लेनी होती है। क्या राइट आंसर होगा इसका? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। जिन जिन विद्यार्थियों ने option number D answer choose किया है उनका करेक्ट आंसर होगा, राइट आंसर होगा परिशुद्धता में माप की रीडिंग लेनी होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस गेज का प्रयोग वर्कशॉप में किसी जॉब को चेक करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है workshop gauge, inspection gauge, reference gauge, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए फटाफट, क्या राइट आंसर होगा? करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। जिन जिन विद्यार्थियों ने लगाया उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है वर्कशॉप गेज। किस गेज का प्रयोग वर्कशॉप में किसी जॉब को चेक करने के लिए किया जाता है? तो वर्कशॉप गेज का प्रयोग किया जाता है। Option number A correct answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस गेज का प्रयोग वर्कशॉप में गेज की सूक्ष्मता को चेक करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है workshop gauge, inspection gauge, reference gauge, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? आप लोग फटाफट राइट आंसर इसका चूज करके दीजिए, कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट कीजिए और वीडियो देखने के बाद कमेंट जरूर कीजिएगा कि वीडियो आपको कैसा पसंद आया, नहीं आया, इसी तरह मैं लेकर आऊँ पर डे या ना लेकर के आऊँ, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा हमें। चलिए राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? Option number B correct answer. Right answer होगा इंस्पेक्शन गेज। क्या होगा? Inspection gauge. Right answer correct answer होगा। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर बी टिक लगाया है उनका करेक्ट आंसर राइट आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस गेज का प्रयोग इंस्पेक्शन गेज की सूक्ष्मता चेक करने के लिए किया जाता है? किस गेज का प्रयोग इंस्पेक्शन गेज का सूक्ष्मता चेक करने के लिए किया जाता है? Workshop gauge, inspection gauge, reference gauge, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा? आप फटाफट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। लास्ट क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन है, इसी के साथ यहाँ पे द एंड हो जाएगा। और आप लोग वीडियो देखने के बाद जरूर कमेंट कीजिएगा, बताइएगा कि क्या मैं पर डे इस तरह वीडियो लाऊं या ना लाऊं, कैसा आपको लगा।
जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और जहां आपको त्रुटि होगा जरूर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के बाद लाइक जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन है, किस गेज का प्रयोग इंस्पेक्शन गेज की सूक्ष्मता चेक करने के लिए किया जाता है? Workshop gauge, inspection gauge, reference gauge, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। जिन जिन विद्यार्थियों ने ऑप्शन नंबर सी टिक लगाया है उनका correct answer right answer reference gauge होता है। चलिए इसी के साथ थैंक यू, धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो लेकर के इसी तरह, जिससे कि आपको हर एग्जाम टेक्निकल एग्जाम के लिए बहुत लाभदायक होगा। चलिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।